नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है मेरे चैनल आरोग्य भारत में तो दोस्तों कैसे हैं आप उम्मीद करता हूं अच्छी होंगे तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको बालों में लगाने के लिए सरसों के तील के फाइदे के बारे में बात करने जा रहे हैं सरसों के तिल लगाने से बालों में क्या फायता मिलता है बालों के लिए सरसों के तिल के फायदे क्या है इस वीडियो में आज इस वारे में आपको बताने जा रहे हैं तो प्लीज फ्रेंड्स वीडियो को पूरा देखिए वीडियो में आगे बड़े से पहले मैं आप से करूंगा चोटी स्य रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक मेरी चैनल को subscribe नहीं किया है, तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe कर लाने शाथ में bell icon को फ्रिस करें भारती घरों में सरसों के तेल का इस्थिमाल खाना बनाने के लिए किया जाता है पर ये बालों के लिए भी बहुत फाइदे मन्द है और नेचुरल होने की वज़े से इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता है बाल जड़ना एक आम समस्या है प्राकरतिक रूप से हर किसी के कुछ न कुछ बाल गिरते ही हैं लेकिन धिक्कत तबाती है जब इनका गिरना हद से जादा हो जाता है लोग इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए ना जाने कितने ही उत्पाद जैसे जैल, क्रीम, लोशन और तेल का इस्तिमाल करते हैं फिर भी समस्या से छुटकारा नहीं मिल पाता अगर आपको जानकर हरानी होगी कि जिस समस्या का उपचार आप कॉस्मेटिक उत्पादों में ढूंड रहे हैं उसका हल आपके ही किचेन में छपा हुआ है हम बात कर रहे हैं सरसों के तेल की वैसे कि इस वीडियो में हम आपको बालों के लिए सरसों के तेल के संबचे सभी जानकारियャं देंगी सरसों के तेल की वैसे पोसक तरесп seventeen के बालों को जड्ड़ों से मजबूत करता हैं सरसों के तेल से स्केल्प की मालिस करने से सिर्व में रख संचार बेतर होता है जो बालों को जटने से रोखने में साहिता करता है। दूसरा फाइदा है बालों की कंडिशनिंग। गर आप रूखे और बेजान बालों की समस्या से परिशा है तो सर्सो का तेल आपके बड़े काम आ सकता है बताया जाता है कि सर्सो का तेल रूखे और बेजान बालों में जान डाले का आग बहतर काम करता है साथ ही इसके मसाच के सकैल्प में खुन का सचार बढाता है जो बालों के स्वस्थ के लिए बेहद उप्योगी माना जाता है कहा जाता है कि नहाने से कुछ घंटे पहले सरसो के तेल की मसाच बालों को नरम, मुलाइम और चमकदार बना सकती है तीसरा इसका फायदा है मालिस के लिए बेहद उप्योगी है सरसो का तेल सिर की मालिस करने के लिए भी सरसो का तेल बेहद उप्योगी माना जाता है सरसो के तेल से सिर की नियमिद मसाच तनाव को कम करने में मदद करती है बताया जाता है कि तनाप बालों को कमजोर पतला होने का एक बड़ा जोखिम कारक है इसलिए सर्सों का तेल प्यत्यन प्रियोग आपके बालों से कई समस्यां चुटकारा दिलाने में काम करता है अगला फायदा जान लेते हैं बालों का पोशन शर्सों का तेल बालों को केबल नरम, मुलाइम और शमंगदार ही नहीं बनाता बलकि बालों को पोशन देने का काम भी करता है विशेशगों के मताविक इसमें सेरेनियम, ओमेगा 3, फैटी एसिड और प्रोटीन पाया जाता है जिनमें एंटी ऑक्सीडेंट गुड मौजुद होते हैं वही इसमें विडामिन P3 यानि नयासिन भी मौजुद होता है ये सबी तत्तु संयोजी डंग से हमारे मस्तिक्स और बालों के लिए काफी लाधायक माने जाते हैं तो फ्रेंट्स अगे बात करते हैं दो मुहे बाल उसे सरसो के तेल की मसाज कर लें अगर आप चाहें तो नाहने के बाद भी हलका तेल बालों में इस्तिमाल कर सकते हैं बता दें कि इसमें सेलेनिम ओमेगा 3 फैटी एसिड और प्रोटिन पाया जाता है जिनमें एंटी ऑक्सीडेंट गुड मौजुद होते हैं ये सबी तत् अब तोलियों को सामन पानी में बिगो लें इस तोलियों को अपने वालों में घुमा कर लपीट लें अब यसे 30-40 मिनट तक ऐसे ही छोड़ दें समय पूरा होने के बाद बालों को धुड़ा लें इस प्रिखरिया को हर अपते में करीब दो बर दो रहें बताते चलें आप को कैसे फाइदे मंद होता है बताया जाता है एंटी अक्सिडेंट प्रभाब के साथ विटामिन और मिल्नेंस का अच्छा इस्तरूत है सरसों का तेल सरसों के तेल में एंटी अक्सिडेंट प्रभाब के साथ विटामिन और मिनरस भी अच्छी मातरा में पाए जाते हैं जि इस अभी तर तो संयों जितंसे बालों को विकास में साहता साथ करते हैं तो फ्रेंड्स कैसा लगा मेरा आपको गुधा मेरा वीडियो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो लाइक करें अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ने किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ में बैल आइकन प्रेस करें इस वीडियो को अपनी दोस्तों के साथ में सेयर करें और इस वीडियो में कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा ऐसे ही उप्योगी और वाइदे मन वीडियो पाने के लिए आप मेरे चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं फरगले वीडियो में तब तक के लिए टेक कियर और बाई बाई